कि नमस्कार इड़ी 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 अनी इड़ी एक मेव चर्चा सध्या भारतात आहेती इड़ी ची कोंट्या ही केंद्री ये अंत्रनांचा पैकी सध्या इड़ी ची जास्त चर्चा सुरुए जे पूर्वी इड़ी इड़ी आता इतकी एक्टिव जाले लिया है कि देशा मदल्या अनेक प्रष्टाचारी व्यक्तिन वरती आर्थी घोटाड़े करना रहा व्यक्तिन वरती इड़ी ची कारवाई सुरू है यनाए CBI अंटी करफ्चन त्या सोबत त्स इंकम टेक्स या सगड़ा डिपा इड़ी नेम की आहे का है इडि कदी पासुन कारवाया करते आए और यह ची स्थापना करी जाले लिया है तेमा पासुन आज परियंत किटी कारवाया जाले लिया है काई कलाई समपत्ती जबतकरों इडिने है ज़रा समझुन गेना आवज़ चकाई मितेश तुमाला सागना राए एकोनिशे 56 साली पंडी जवारलाल नेरूनी अमल बजावनी संचालाना याची स्थापना के लिए एकोनिशे 56 स्थापन करताना या डोकात असा होता की फॉरन एक्सेंज में जे विदेशी गुंताउनू आने भारता दिल कही पैसे याचा अपहार करना या मनी लांडरिंग करना या व्यक्तिन चावरती कारवाई के लिजावी तपास के लाजावा अंकुष्ठेवावा हात्या माक्सा हे तू होता आता इडी दोन काईदां चा अधारा वर्चाल किया है एक है फेमा फॉरेंड एक्सेंज मैनेजमेंट एक्ट आने दुसरा है तो पी यम एल ए मंजे प्रिवेंशन आफ मनी लांडरिंग एक या तला फेमा हा एक कुणिशे नव्यन नुचा काईदा है तो पी यम एल ए हा दोन हजार दोन चा काईदा है या दोन काईदा अनुसार इडी कारवाई करता है फेमा हा अत्यांत कठोर असा काईदा है जाचा उलंगन करनारे व्यक्तिन ना थेट तुरूंगात गात दाता तसा मनी लांडरिंग शुद्दा एक गंभीर अनि तितकाच देशाचा नुकस प्रसंगी अटक करते प्रापर्टी जब्त करते या सगड़े अधिकार इडी चा कड़ आहे अता नव्याने कोर्टानी दिलेले निरने आनुसार इडी चा यफायार देखील अरोपिला देन बंधन कारत नहीं है मुझा तला यफायार मटल जात मा है अता या इडी चा प्रसंगी अपले आला जरा विचार करावाला गेल माक्चा काला खंडा पासों चपन न ते बराचकार 2005 परियंत इडी चा फारचा कारवाया जालेले अपले आईकी बात नाहीं है तो पन 2005 पासों मातर इडी एक्टिवेट जालेले लिया मला मोदी सरकार चा अधी चा काला तुमाला दाखवाया जाले अधी आपन कारवाया बगया । जराटें मालमतता किती जब्था जाल आटी दाज गेना आवश्यक है 2,05-2,111 अगलाखंदा मझे तीं शे सवूिस मालमग्त दपत जले है तो 2,014-2018 अथाया अथा चारी सलिध जले है याही पेखषया एक महतवाची गोषटा है जावर ब्रहटाचार कितिया है कसा है तुम्सा लक्षदी मालमत ता जबत जाली खईपन ते जबत जाले लें मालमत ते चा मुल्य किती हज़ा संजुन गेना आवच चेक है अने ते तुमाला मी आता परियंत संजुन चांगना रहे 2005 ते 2017 आया काला खंडा मदे 5211 करोड रुपयां चा मालमत ता जबत करना ता रहे 5211 करोड रुपयां चा मालमत ता दोन हजार चाउदा ते 2018 आया काला खंडा मदे 24112.15 कोटी इतक्या रुपयां चा मालमत ता जबत करना ता रहे लें तर 2021 ते 2022 या काला खंडा मदे माफ करा 2018 ते 2021 या काला खंडा मदे 15,490, 20-21, 14,107 कोटी आनि 2021 ते 2022 मंजे अत्ता या चालू आर्थिक वर्षा मदे 8,991 कोटी रुपयां चा मालमत ता जबत करना ता रहे लें जर 2014 ते 2018 या काला खंडा चा विचार केला तो 24,112 कोटी रुपयां आनि 2018 ते 2022 या काला खंडा चा विचार केला तर 38,566 कोटी रुपयां चा मालमत ता जबत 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 मंजे मोधी सरकार अस्तित्वात अल्या पासुन अत्ता परियंत 22,698 कोटी रुपयां चा मालमत ता जबत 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 महत्वाचा है बास श्ट हजार सहाश जबत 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 मंजे विचार करा किती रुपयां चे अपहार अपले कड़ा हूत अलेलेत किती रुपयां चे ये सग्डेावर कारवाई कराई चिनाई का, बासश्ट हजार सहाशे आठ्ट्च्ञ कोरोड रुपए एक आजया राज्याचा भाग्य बदलुन टाकतात, यही मोठी अमाउंट आए, एक आजया राज्याची कर्जमुक्ती हो शकते, यही मोठी अमाउंट आए, आनि त्या अमाउंट ला देशात लिया या व्यवस्थे न जे ब्रष्टाचार करते त्या व्यवस्थे न गिलंकृत करूं टाकले रहे। त्या व्यवस्थे न गिलंकृत करते त्या व्यवस्थे न गिलंकृत करूं टाकले रहे। प्रष्टाचार करते त्या व्यवस्थे न गिलंकृत करते रहे। जमेनी ची किम्मत काय होईल। जमेनी ची किम्मत काय होईल। जमेनी ची किम्मत काय होईल। हाँ एक दावा नक्की करूँ शक्ता कि एकाज पक्षावर, दुसरेया पक्षावर, तिसरेया पक्षावर का, विशिष्ट राज्जात का, तक यही तुमाला मी सांगतो। फक्त महाराष्ट्राने पश्चिम मंगाल मधे एडी चा कारवाया होत नही है। प्रतेक राज्जा जिते जिते कुठे मनी लांडरिंग होती आयना, तिठे तिठे या इडी चा कारवाया जाले लेग। आनि तरी ही अपन इडी ला घरगडी सरकर सम्मोद दसू, तो देशाला स्वच्च करनार्या, मनी लांडरिंग चा कालया इतिहासा पासून, कालया धन्द्या पासून, पुना एक दा लांडरिंग करून, पुना एक दा वाशिंग करून, स्वच्च करनार्या एंत्रने वर उगाज प्रश्ण चिन्द लाउन व्यवस्था बदनाम करूने यह उडित साधी सरल अपेक्षा है वीडियो आवड लाचें तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नक्की करा दन्यवाद